नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात करते हैं आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण एडिटोरियल के बारे में। ये आपका एडिटोरियल लिखा गया है भारत और ऑस्ट्रेलिया के संबंधों के बारे में। तो इससे पहले हम लोगों ने देखा कि जो भी चर्चा में आपके देश रहते हैं, जैसे आपका हम लोग ने अमेरिका देखा था, अमेरिका भारत के संबंध, फिर आपके चाइना कुछ समय चर्चा में रहा तो उसके बारे में भी अभी कुछ दिन पहले हम लोगों ने बात की थी। फिर नेपाल आपका चर्चा में रहा तो उसकी भी चर्चा कर ली थी हम लोगों ने। आज बात करेंगे भारत और ऑस्ट्रेलिया के संबंधों के बारे में। तो देखेंगे कि अभी किस कारण ये आर्टिकल लिखा गया है आपका, और भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य ऐतिहासिक संबंध क्या रहा है, कब से ये संबंध इनके रहे हैं और सहयोग के क्षेत्र क्या है इसमें, उन्हें भी देखेंगे। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि हम किसी से तभी दोस्ती भी करते हैं आजकल जो हमें फायदा की होती है, या यानी कि कुछ हमें फायदा हो इसीलिए तो हम दोस्ती करते हैं लोगों से। हकीकत तो यही है ना। तो इसके सहयोग के क्या क्या क्षेत्र हैं उन्हें देखेंगे। लॉजिस्टिक्स सपोर्ट एग्रीमेंट क्या है उस पर भी चर्चा करेंगे। किन क्षेत्रों में संबंध बेहतर हो सकते हैं हमारे देश और ऑस्ट्रेलिया के बीच, उस पर भी देखेंगे हम लोग। और Vision India 2035 क्या है इसे भी हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग मैप्स में स्थिति देख लेते हैं ऑस्ट्रेलिया और भारत की। तो ये आपका हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें हमारा प्यारा भारत ही है। देखिए एशिया महाद्वीप में हमारा भारत, इसमें आप देखते हैं ये आपका नेपाल हो गया, यहाँ ऊपर चाइना लगा हुआ है, ये आपका अफगानिस्तान पीओके वाले हिस्से से लगता है, ये आपका पाकिस्तान है, बांग्लादेश, भूटान, म्यांमार और नीचे आपका श्रीलंका है। अब चलते हैं हम लोग ऑस्ट्रेलिया की तरफ। तो ये आपका ऑस्ट्रेलिया दिख रहा है। ये ऑस्ट्रेलिया की जो राजधानी है वो है कैनबरा, और ये है आपकी यहाँ है कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया भी कई भागों में आपका बटा हुआ है, जिस तरह से हमारे यहाँ राज्य होते हैं स्टेट, इसी तरह से वहाँ भी बटा हुआ है। ऑस्ट्रेलिया ही राजधानी क्षेत्र है आपका कैनबरा। इसका सबसे बड़ा नगर है सिडनी, और यहाँ की जो राष्ट्रीय भाषा है वो है अंग्रेजी। और सरकार की बात करें तो यहाँ संसदीय संघीय संसदीय लोकतंत्र है, यहाँ संवैधानिक राजशाही भी है और ऑस्ट्रेलिया सरकार भी। यहाँ के सम्राट अभी 2020 की बात कर रहा हूँ तो एलिजाबेथ द्वितीय है, और प्रधानमंत्री हैं आगे स्कॉट मॉरिसन। तो इनसे आपको अपडेट बना रहना है, क्योंकि ये प्रधानमंत्री और जो सम्राट होते हैं तो बदलते रहते हैं। ठीक, यहाँ ऑस्ट्रेलियाई खलीज हो गया, तस्मान सागर, कोरल सागर, ये अरापुआ सागर यहीं, तिमोर सागर, सेलोवन सागर इसी के पास हिंद महासागर से जुड़ा हुआ है देखिए। और यहाँ आते हैं तो हम अपने भारत पहुंच जाते हैं। तो इन्हीं के बारे में बात करनी है हमें।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके ऑस्ट्रेलियाई समकक्ष स्कॉट मॉरिसन 4 जून 2020 को द्विपक्षीय आभासी बैठक में हिस्सा लेंगे। इस बैठक का मुख्य विषय भारत ऑस्ट्रेलिया के रक्षा संबंधों को मजबूत करना है, वैश्विक महामारी कोविड-19 से बचाव के बेहतर विकल्प तलाश करना और विश्व स्वास्थ्य संगठन में आवश्यक सुधारों पर बल देना है। भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों बहुत लंबे समय से एक दूसरे के साथ सौहार्दपूर्ण संबंध साझा कर रहे हैं और दिनों दिन इन संबंधों में प्रगति भी देखी जा रही है। द्विपक्षीय व्यापार, रणनीतिक प्रयास, छात्र विनिमय कार्यक्रम, सतत विकास के लिए समान प्रतिबद्धताओं ने भारत और ऑस्ट्रेलिया के संबंधों को और अधिक गतिशील बना दिया। जब विश्व व्यवस्था में तेजी से बदलाव हो रहा था, तब ऐसे दौर में हिंद प्रशांत क्षेत्र का महत्व और भी बढ़ जाता है। निश्चित तौर पर हिंद प्रशांत क्षेत्र में भारत व ऑस्ट्रेलिया की एकजुटता चीन की साम्राज्यवादी नीतियों को प्रति संतुलित करने में एक सफल प्रयास साबित हो सकती है। बात करते हैं भारत व ऑस्ट्रेलिया के मध्य ऐतिहासिक संबंध क्या रहे हैं। भारत और ऑस्ट्रेलिया ने कई दशकों में क्रमिक रूप से एक दूसरे के प्रति रणनीतिक विश्वास का निर्माण किया है। ऑस्ट्रेलिया और भारत ने सर्वप्रथम स्वतंत्रता से पूर्व राजनयिक संबंध स्थापित किए, यानी कि आज़ादी से पूर्व भी। जब भारत के वाणिज्य दूतावास को पहली बार वर्ष 1941 में सिडनी में एक व्यापार कार्यालय के रूप में खोला गया था। मार्च 1944 में लेफ्टिनेंट जनरल एवेन मैके को भारत में ऑस्ट्रेलिया का पहला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया। ऑस्ट्रेलिया में भारत के पहले उच्चायुक्त को वर्ष 1945 में कैनबरा में नियुक्त किया गया था। 1950 के दशक में कोलंबो योजना के माध्यम से कई भारतीय छात्रों को ऑस्ट्रेलिया में जाकर अध्ययन करने के लिए प्रोत्साहित किया गया था। तो इस कोलंबो योजना को भी आपको याद रखना है, क्योंकि इस तरह के जब भी आप आंसर राइटिंग करते हैं, कहीं या ऐसे लिख रहे हैं तो इस तरह के पॉइंट डाल देते हैं आप लोग, तो एक आकर्षित आपका आंसर हो जाता है। ठीक है। वर्ष 1992 में ऑस्ट्रेलिया और भारत परिषद की स्थापना हुई। किसकी? AIC की, ऑस्ट्रेलिया भारत परिषद की। वर्ष 2008 में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पारस्परिक विधिक सहायता संधि और प्रत्यर्पण संधि पर हस्ताक्षर किए गए। वर्ष 2009 में सुरक्षा सहयोग पर एक संयुक्त घोषणा सहित रणनीतिक साझेदारी के लिए दोनों राष्ट्रों के बीच द्विपक्षीय संबंधों का उन्नयन हुआ।
वर्ष 2014 में तत्कालीन प्रधानमंत्री टोनी एबोट की भारत यात्रा के दौरान दोनों देशों के बीच एक नागरिक परमाणु सहयोग समझौते पर भी हस्ताक्षर किए गए। वर्ष 2016 में ऑस्ट्रेलियाई संसद ने civil nuclear transfer to India bill 2016 को पारित किया, जो यह सुनिश्चित करता है कि नागरिक उपयोग के लिए भारत को ऑस्ट्रेलियाई यूरेनियम की आपूर्ति का अनुबंध सुनिश्चित किया जाएगा। अब इनके बीच अगर सहयोग की बात करें हम लोग भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच, तो सबसे पहले बात करते हैं आर्थिक संबंध की। भारत एक तेजी से आगे बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था है और ऑस्ट्रेलिया ने इसकी पहचान करते हुए भारत के साथ महत्वपूर्ण आर्थिक समझौते भी किए हैं। वर्ष 2016 में ऑस्ट्रेलिया में भारत का निर्यात लगभग 4.6 बिलियन डॉलर था, जबकि इसी अवधि में ऑस्ट्रेलिया से भारत का आयात 11 बिलियन डॉलर का था। ऑस्ट्रेलिया में भारत का मुख्य निर्यात यात्री मोटर वाहन, मशीनरी, मोती, रत्न एवं आभूषण, औषधि एवं परिष्कृत पेट्रोलियम है, जबकि भारत का प्रमुख आयात है कोयला, गैर मौद्रिक सोना, तांबा, ऊन, उर्वरक और शिक्षा संबंधी सेवाएं। दोनों देशों के बीच वर्तमान में लगभग 20 बिलियन डॉलर का व्यापार हो रहा है। दोनों देशों में वर्तमान में व्यापक आर्थिक सहयोग समझौते पर सहमति बनाने का भी प्रयास किया जा रहा है। अगर शैक्षिक संबंधों की बात करें, शैक्षिक क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययन के लिए अन्य देशों की ओर रुख करने वाले भारतीय छात्रों के लिए ऑस्ट्रेलिया एक लोकप्रिय गंतव्य स्थल है। ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने युवाओं को उनकी योग्यता और अनुभव में वृद्धि के लिए न्यू कोलंबो योजना शुरू की है। स्किल इंडिया मिशन के तहत भारत सरकार ने वर्ष 2022 तक 400 मिलियन लोगों को प्रशिक्षित करने का लक्ष्य तय किया है। ऑस्ट्रेलिया की इसकी महत्वपूर्ण भूमिका हो सकती है। इसमें ऑस्ट्रेलिया की महत्वपूर्ण भूमिका हो सकती है। अगर हम लोग सामरिक संबंध की बात करें दोनों देशों के बीच, तो एक खुला और मुक्त एशिया प्रशांत क्षेत्र भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों के ही हित में है। ऑस्ट्रेलिया ने भी एशिया प्रशांत के बजाय हिंद प्रशांत की शब्दावली अपनाई है। यह दिखाता है कि ऑस्ट्रेलिया ने इस क्षेत्र में भारत की महती भूमिका को स्वीकार भी किया है। आसैन्य परमाणु ऊर्जा सहयोग के शीघ्र संचालन तथा भारत के सुरक्षित परमाणु रिएक्टरों के लिए यूरेनियम आपूर्ति को भी ऑस्ट्रेलिया का समर्थन प्राप्त है। अगर हम लोग रक्षा क्षेत्र की बात करें तो रक्षा क्षेत्र में भारत और ऑस्ट्रेलिया की एक साझा चिंता चीन को लेकर है। जहां ऑस्ट्रेलिया प्रशांत क्षेत्र में चीन की उपस्थिति से चिंतित है, तो वहीं भारत हिंद महासागर में चीन की बढ़ती गतिविधियों से चिंतित है। वर्ष 2019 के प्रारंभ में ऑस्ट्रेलिया और भारतीय नौसेनाओं ने 2 सप्ताह चलने वाले द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास AUSINDEX में भाग लिया था। इस द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास का आयोजन भारतीय नौसेना और रॉयल ऑस्ट्रेलियाई नौसेना के बीच आपसी सहयोग और पारस्परिकता को बढ़ाने के लिए तथा कर्मचारियों को आपस में अपने पेशेवर विचारों के आदान प्रदान का अवसर प्रदान करने के लिए किया गया था। यह महत्वपूर्ण है कि वर्ष 2017 में ऑस्ट्रेलिया विदेश नीति के श्वेत पत्र में भारत को अमेरिका, जापान, इंडोनेशिया, चीन के साथ अग्रिम पंक्ति के अंतर्राष्ट्रीय साझेदारों के रूप में मान्यता दी है। चीन को प्रति संतुलित करने के लिए क्वाड की संकल्पना वर्ष 2007 में जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे द्वारा दी गई थी। इस समूह में आपका जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका के अतिरिक्त भारत और ऑस्ट्रेलिया भी शामिल है। 4 देश इसमें शामिल हैं आपके, भारत और जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया। अब बात करते हैं लॉजिस्टिक्स सपोर्ट एग्रीमेंट। यह समझौता दोनों देशों की सेनाओं को एक दूसरे के सैन्य रसद के उपयोग की अनुमति देना, जिसके अंतर्गत दोनों देशों के सैनिक आपस में भोजन, पानी और पेट्रोलियम जैसी सुविधाओं का आदान प्रदान कर सकेंगे। यह समझौता चीन के सैन्य विस्तार और आर्थिक प्रभाव को देखते हुए दोनों देशों के लिए काफी महत्वपूर्ण होगा आपका। अब बात करते हैं किन क्षेत्रों में संबंध बेहतर हो सकते हैं भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच। अंतरिक्ष अनुसंधान। अंतरिक्ष अनुसंधान के क्षेत्र में इसरो का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा रहा है। इसरो द्वारा चंद्रयान, मंगलयान से लेकर एक साथ 104 उपग्रह को कक्षा में स्थापित करने का सफल प्रयास किया गया। भारत ऑस्ट्रेलिया की अंतरिक्ष संबंधी पहलों के लिए इसरो के तत्वाधान में अभियान चला सकता है और इससे जहां ऑस्ट्रेलिया की अंतरिक्ष में पहुंच बढ़ेगी, वहीं भारत महत्वपूर्ण आर्थिक लाभ प्राप्त होगा भारत को। ऊर्जा की अगर बात करें तो ऑस्ट्रेलिया ऊर्जा क्षेत्र में भारत का एक महत्वपूर्ण भागीदार है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि इस दशक के अंत तक ऑस्ट्रेलिया भारत को LNG liquefied natural gas निर्यात करने वाला सबसे बड़ा देश बन जाएगा। भारत को चाहिए कि ऑस्ट्रेलिया के साथ दीर्घकालिक और सुरक्षित LNG आपूर्ति सुनिश्चित कर मध्य पूर्व अपनी अत्यधिक निर्भरता को कम करे भारत।
है विज्ञान और प्रौद्योगिकी। भारत और ऑस्ट्रेलिया ने अनुसंधान और नवाचार के क्षेत्र में व्यापक प्रगति की। 84 बिलियन डॉलर का Bharat Australia research fund Australia की तरफ से किसी भी देश के लिए इस क्षेत्र में किया गया अब तक का सबसे बड़ा निवेश है। फिर भी कुछ मोर्चों पर सुधार की जरूरत है। ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने 1.1 बिलियन डॉलर की राशि के साथ अपना एक national innovation and science agenda जारी किया। भारत के लिए उपयुक्त अवसर है कि वह इस एजेंडे के साथ अपने make in India, start up India जैसे अभियानों को लेकर चले, ताकि विज्ञान और नवाचार आर्थिक विकास को गति दे सके। अगर स्वास्थ्य की बात करें हम लोग, तो ऑस्ट्रेलिया उन चुनिंदा देशों में से एक है जिन्होंने नियंत्रित अनुकूलन के माध्यम से अब तक वैश्विक महामारी कोविड-19 का मुकाबला करने में कामयाबी हासिल की है। भारत को स्वास्थ्य और सुरक्षित भोजन के साथ साथ आपूर्ति श्रृंखलाओं को सुचारू रूप से सुनिश्चित करने के लिए ऑस्ट्रेलिया से महत्वपूर्ण सबक सीखने की जरूरत है। दोनों ही देशों ने कोरोना वायरस की उत्पत्ति की अंतर्राष्ट्रीय जांच में सहयोग प्रदान किया है तथा विश्व स्वास्थ्य संगठन में आवश्यक सुधार करने पर बल दिया है। हम लोग बात करते हैं विज़न इंडिया 2035। ये क्या है? ऑस्ट्रेलिया सरकार ने विज़न इंडिया 2035 लॉन्च किया है। यह विजन डॉक्यूमेंट दोनों देशों के द्विपक्षीय संबंधों को आकार देगा। इसमें फूड पार्टनरशिप, खनन कारोबार का विस्तार और हवाई संपर्क को बेहतर बनाना शामिल है आपका। यह विजन डॉक्यूमेंट भारत के साथ ऑस्ट्रेलिया के आर्थिक भविष्य का रोड मैप तैयार यानी कि विस्तृत करता है। ऑस्ट्रेलिया यह मानता है कि भारत दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती प्रमुख अर्थव्यवस्था है, जो अगले 20 वर्षों में ऑस्ट्रेलियाई कारोबार के लिए भी किसी भी अन्य एकल बाजार की तुलना में अधिक अवसर भी प्रदान करता है। समझ सकते हैं आप, क्योंकि जनसंख्या भी एक लाभ है, जनसंख्या का होना। निष्कर्ष, भारत व ऑस्ट्रेलिया के मध्य की गई पूर्ववर्ती साझेदारी जहां एक ओर एशिया प्रशांत संकल्पना के स्थान पर हिंद प्रशांत संकल्पना को मजबूत देने में अहम साबित होगी, तो वहीं दूसरी ओर क्वाड समूह के लिए पथ प्रदर्शक का कार्य भी करेगी। भारत ऑस्ट्रेलिया संबंध में न केवल चीन को प्रति संतुलित करेंगे, बल्कि विश्व व्यवस्था को एक नई ऊंचाइयों पर ले जाने का भी कार्य करेंगे। ठीक है, तो ये था पूरी कहानी आपकी भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच संबंधों की।